नश्कार दोस्तों, अब देख रहे हैं विकेडिनी जर्खन और मैं कोप्पू अदबारती आज पर्धान मंत्री नाजनर मोदी का बाहतरवा जनम दिन है और पुरा देश उनके जनम दिन को मना रहा है लेकिन बाहतरवा जनम दिन पर रूस के राष्टपती पूतीन ने उसे बधाई नहीं दी क्योंकि रूस में एक नियम है कि एड़वान्स में किसी को बधाई नहीं दिया जाता और कल मोदी जी और रूस के राष्टपती दोना एक साथ थे और उन्होंने कहा कि मैं आपको बधाई नहीं दे सकता क्योंकि रूस का नियम है कि किसी को भी एड़वान्स में बधाई नहीं दिया जाता है दूसरी ख़बर जो है वो जहरखंड से है और जहरखंड में आज 22 जनम दिन मनाए जा रहा है यह बार अजीब तरह का सुनने में लगा होगा आपको लेकिन यह हकीकत है यह सही है जहरखंड के पुरो मुख मंत्री और भारती जनता पार्टी के राष्टी उपाद्यक्ज रगवर दास में आज प्रसान मंत्री नरेंदर मोदी का 22 जनम दिन मनाया किस प्रकार से मनाया पहले उसे आप सुनिये उसके बाद फिर हम आपको यह पूरी बात बताएंगे और दिखाएंगे के लोगप्रिये जल्प्रिये दिनिया का सरवादिक लोगप्रे नेता हमारे पतान मंत्री कादिली मोदी जी विस बर्स 17 सितंबान आज के दिनी 22 बर्स पूरे बात कर रहे हैं आप में सुना होगा कि किस प्रकार से जारखन के पुरू मुखमंत्री रगवर दास ने बताया कि आज प्रधान मंत्री नागेंदर मोदी 22 साल के हो गए यह मामुली सी भूल है सिलिप आफ टंग बोला जाता है कि मिस्टेक से निकल गया लेखिन यह गलती सभी से होता है सिर्फ रगवर दास से ही नहीं राहूल गांदी से भी हो जाता है और वही गलती आपने सुना होगा नहीं सुना है तो पहले हम वो वीडियो आपको दिखा दे रहे हैं जिस पर खुब वहाल होगा आए देखते हैं राहूल गांदी का गलती आटा 22 रुपे लिटर आज 40 रुपे लिटर राहूल गांदी ने तेल की कीमत बागी चीज़ों की कीमतें को बताते बताते उन्होंने आटा 22 रुपे लिटर बोल दिया था सबी चीजन लिटर लिटर बोलते बोलते आटा का बात जबाया तो वो भी लिटर में बोल दिया ये भी सिलिप अफटन था उन्होंने तूरत ही इस चीज को सुधार लिया लेकिन भारती जनता पार्टी के जो आईटी सेल के लोग हैं उन्होंने इसे बड़ी सिरियस्ली लिया और वाइरल किया और इसमें देश की जनता ने भी उनका साथ दिया और इस वीडियो को वाइरल करने में मदद किया लेकिन हमें समझने की ज़रुत है कि गलती हर इनसान से होती है राहुल गांदी की गलती को ही पकड़ा जाता है बाकि और किसी की क्यों नहीं एक जिम्मेदार नागरी प्रधान मंत्री नरंगर मोदी का जनम दिन अगर पुरो मंख मंत्री कहे कि 22 जनम दिन तो ये भी बहुत ही बड़ी बात है इसे भी लोगों को देखना होगा अगर की बात करेंगा तो उस पर भास नहीं होगी तो ये तमाम चीजे हैं और आज हमने इस चीज को इसलिए दिखाया क्योंकि भारती जनता पाटी वाले अगर देखेंगे तो उसे भी समझ में आएगा कि छोटी मोटी गलती को हम उसे उतना स्रियसली नहीं लें क्योंकि ये गलती सभी से होती पर्थान मंत्रिय ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कि बाद क्या बोला था बेटी के आगे वह हम आपको बोल नहीं सकते हैं लेकिन लोगों ने उसे स्रियसली नहीं लेते हैं तो आज हम इस वीडियो का इसलिए आप लोगों के बीच में लाए इ चाहे कंग्रेस हो, BJP हो, राजद हो, समाजवादी हो या कोई और हो, आम आदमी पार्टी हो लेकिन लोग स्रियसली सिर्फ कंग्रेस की गलती को ही लेते हैं, BJP की गलती को नहीं लेते हैं तो हमने आज दिखाने का प्रयास किया कि रगवरदास से भी गलती हुई है उन्हो आपकी क्या राय है comment box मा जरूर बताए